स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। ONGC की तरफ से 3614 पोस्ट पे अप्रेंटिसशिप आई थी अलग अलग सेक्टर से, एंड काफ़ी टाइम के बाद इनका सेकेंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लिस्ट जारी किया जा चुका है। उसके बारे में आज कंप्लीट वीडियो देखेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट और नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो यहाँ पे सिलेक्शन लिस्ट जो है वो पब्लिश की जा चुकी थी। सबसे पहले जो हमने आपको अपडेट भी दिया था, अलग-अलग जो सेक्टर थे, Mumbai sector, northern sector, central sector, सबका जो है Apprenticeship Merit List जारी किया गया था। अभी सेकेंड Apprenticeship Merit List जारी किया जाना स्टार्ट हो चुका है एंड धीरे-धीरे सभी सेक्टर्स का आएगा। तो आइए देखते हैं अभी कहाँ से जारी किया गया है। एंड ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएगा। Tech study ITI Telegram channel का नाम है, आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर सकते हैं। एंड अगर आपको ONGC की तरफ से मेल आया हो तो आप tech study I T I at the rate Gmail dot com पर वो मेल हमारे साथ शेयर भी कर सकते हैं, जिससे कि हम उसमें और भी कैंडिडेट्स को अपडेट दे सकें। आ, ये टोटल 42 पेजेज की लिस्ट आप यहाँ पे देखेंगे। Oil and natural gas corporation limited की तरफ से शिव सागर असम परिसंपत्ति आसाम की तरफ से जारी की गई है। इसमें क्लियरली लिखा है कि जो शेड्यूल है वो एनेक्सर 1 में दिया गया, प्रोविजनली जो शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट है एनेक्सर 1 में दिया गया है। एंड 1 रेशियो 4, एक वैकेंसी के अगेंस्ट में 4 जो हैं ऐसे इतने कैंडिडेट्स को यहाँ पे बुलाया गया। किसके लिए? For the verification of document for apprenticeship training of the year 2022-23 at ONGC Assam asset as per the schedule annexure 2। तो देखिए यहाँ पे दो एनेक्सर्स हैं, एक 1 एंड एक 2। 1 में है वो करेक्ट, सेलेक्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट एंड 2 में दिया गया शेड्यूल कि कब आपको जाना है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है। ये प्रोविजनल शॉर्टलिस्टिंग है। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद फाइनल जो मेरिट लिस्ट है वो जारी की जाएगी, उसके बाद आपकी ज्वाइनिंग वहाँ पे कराई जाएगी। आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए रिपोर्ट करने से पहले आपको इंश्योर कर लेना कि आप सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं, तभी आप जाइएगा एंड एनेक्सर 2 के अकॉर्डिंग जाइएगा। और जब आप रिपोर्ट कर रहे हैं तो एनेक्सर 3 में जितने डॉक्यूमेंट्स लिखे गए हैं, medical certificate, self declaration document, checklist and जो कॉपी ऑफ वेंडर है फॉर्म, ये सब आपको लेके जाना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप लिस्ट देखेंगे, ऑफिस असिस्टेंट की है। इसमें अगर आप देखेंगे जो टोटल कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट हुए हैं कितने हुए हैं आप देख सकते हैं। यहाँ पे अप्रॉक्स ऑफिस असिस्टेंट में काफ़ी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड हैं, 271, ठीक है। तो इनको कहाँ रिपोर्ट करना है? सभी को रिपोर्ट यही करना है, skill development centre, ONGC Assam asset, Sivasagar, Assam. बाकी जो सेंटर हैं, बाकी जो सेक्टर हैं, उनका भी बहुत जल्दी सेकेंड मेरिट लिस्ट आने को आपको देखते हुए मिल जाएगा। सॉरी, देन है लैब असिस्टेंट, इसमें भी आप देख सकते हैं बहुत सारे कैंडिडेट सेलेक्ट नहीं, 29 है अप्रॉक्स। फिर आपका है इलेक्ट्रीशियन, अगर आप इलेक्ट्रीशियन में देखेंगे तो कितने कैंडिडेट सेलेक्ट हैं, थोड़े ज़्यादा होंगे आई होप इसमें, ये देख सकते हैं आप, इसमें है एक सौ सैंतीस कैंडिडेट। देन मैकेनिक डीजल में अगर आप देखेंगे तो मैकेनिक डीजल में आपको देखने को मिल जाएंगे अप्रॉक्स अप्रॉक्स यहाँ पे 200 प्लस मिलने चाहिए, यस 290 कैंडिडेट, ठीक है। इस तरह से आप देख सकते हैं पूरी कंप्लीट लिस्ट है, इसमें आप ज़रूर अपना सर्च भी कर सकते हैं। आई थिंक आप यहाँ पे, जैसे मैं एक जस्ट नाम डाल के देख लेता हूँ, हंतनु, नहीं तो ये सर्च वाला ऑप्शन इसमें काम नहीं कर रहा है, तो आपने ट्रेड के अकॉर्डिंग जो है इसमें देख लीजिएगा, स्कैन कॉपी है। अब हम लोग बात करेंगे कब कब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है यहाँ पे एंड क्या क्या लेके जाना है उसके बारे में बात करेंगे यहाँ पे। तो आइए नीचे चलते हैं, नीचे वाला जो पेजेस हैं उस पर, एंड यहाँ पे देखेंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का आपका शेड्यूल। तो शेड्यूल जो है यहाँ पे नीचे दिया गया है, आप देख सकते हैं, ये रहा शेड्यूल आपका। इसमें क्या लिखा है, फेज़ टू, इसके पहले फेज़ वन की लिस्ट आई थी एंड टोटल 160 कैंडिडेट नौ ग्यारह को बुलाया गया। ऑफिस असिस्टेंट और ऑफिस असिस्टेंट के ही एक से अस्सी तक, देन इक्यासी से एक सौ साठ तक, नौ बजे से एक बजे तक आपको मॉर्निंग शिफ्ट में एंड दो बजे से साढ़े चार तक यहाँ पे बुलाया गया। तो आपको वहाँ पे पहुँच जाना है अपना सीरियल नंबर के अकॉर्डिंग एंड उसी डेट पे उसी टाइम पे। अगला है, हाँ एक बात और करेंगे, मान लीजिए आप इन डेट्स पे नहीं पहुँच पाते हैं तो आपको क्या करना उसके बारे में भी बात करेंगे, जो शायद आपने अगर देखा भी होगा नोटिस तो शायद आप मिस कर गए होंगे। फिर ऑफिस असिस्टेंट के जो बचे हुए कैंडिडेट हैं उन्हें जाना है एंड लैब असिस्टेंट के एक से उनतीस तक के कैंडिडेट को जाना है दस तारीख को। ग्यारह को जाना है इलेक्ट्रीशियन के कैंडिडेट्स को, चौदह को जाना है मैकेनिक डीजल, पंद्रह को भी मैकेनिक डीजल, इसके बाद सोलह को fitter, account executive, electronics and telecom, surveyor, then फिर electrical, computer science, I C T S M, mechanic motor, इस तरह से सभी का यहाँ पे जो शेड्यूल है ना वो जारी किया गया। इसमें कोपा का, वेल्डर का, ड्राफ्टमैन सिविल का बहुत सारी वैकेंसीज थी, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की भी वैकेंसी थी, एमएमबी की वैकेंसी थी, यहाँ पे आईसीटीएसएम की थी। एंड जो डे एट है अट्ठारह नवंबर लास्ट है ये, यहाँ पे मशीनिस्ट, सिविल एंड मैकेनिकल को जाना है, टोटल 176 कैंडिडेट। अब इसमें ये लिखा गया कैंडिडेट्स को जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे उसी शेड्यूल पे जाना जो उनका मेंशन है, but however in case if any candidate is not able to report as per the schedule he she may come for document verification on the dates given above up to अट्ठारह ग्यारह। अगर आप अपनी डेट पे नहीं जा पा रहे हैं, मान लीजिए नहीं पहुंच पा रहे हैं, तो आपको अट्ठारह ग्यारह दो हज़ार बाईस तक किसी भी डेट में आपको एटलीस्ट वहाँ पहुँच के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लेना है। मीन्स आप ये कह सकते हैं यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो नौ तारीख से लेके अट्ठारह नवंबर तक चलेगा, नौ नवंबर से अट्ठारह नवंबर तक। इस बीच में अगर आप अपने टाइम पे नहीं जा पाते तो आप किसी भी दिन जाके अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अपने सुटेबिलिटी के हिसाब से करवा सकते हैं। क्या क्या डॉक्यूमेंट ले जाने, देखिए पूरी चेकलिस्ट यहाँ पे दी गई है। Proof of date of birth यानी टेंथ की मार्कशीट या birth certificate, then identity proof like Aadhaar card, voter ID, passport या DL, then proof for residence या domicile, Aadhaar card, voter ID, domicile certificate, certificate from college या इंस्टीट्यूट, व्हिच एवर जो आपके पास अवेलेबल हो।
देन आपका टेंथ का मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ का marksheet certificate, ITI diploma graduation का मार्कशीट या सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है। कैटेगरी सर्टिफिकेट अगर एप्लीकेबल है तो, एंड अगर आप पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी यानी फिजिकली हैंडीकैप्ड कैटेगरी में हैं तो भी आपको उसका सर्टिफिकेट लेके जाना है। क्या क्या डॉक्यूमेंट ओरिजिनल सबमिट होंगे देख लीजिए। यहाँ पे प्रिंट आउट जो आपने फॉर्म भरा था with photograph and signature original submit होगा। मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट आपका ओरिजिनल सबमिट होगा। Self declaration form original submit होगा एंड जो वेंडर कोड फॉर्म है एनक्लोजर के साथ वो भी ओरिजिनल सबमिट होगा। ये नीचे सब कुछ दिया है। ये मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट है, इसे आप बनवा लीजिएगा एंड मेडिकल ऑफिसर का यहाँ पे साइन होगा। नीचे आप आएंगे तो मेडिकल फिटनेस के पैरामीटर्स हैं जो आपके चेक होंगे पूरे पूरे। इसके नीचे अगर आप देखेंगे तो आपका अगला है, ये है आपका क्या है, एनेक्सर सी जो आपका सबमिट करना है आपको, डिक्लेरेशन है एक। इसके नीचे आप देख सकते हैं वेंडर कोड है, वेंडर वाला फॉर्म है, इसको आपको फिल करना है। जो जो पता रहे उसको फिल करिएगा एंड जो चीज़ें आपको ना पता हो उन्हें आप क्या करेंगे, छोड़ देंगे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा आप लोग। तो ये कंप्लीट डिटेल थी एंड ये आपको नोटिफिकेशन हम दे देंगे अपने टेलीग्राम चैनल पे, जिससे आप आसानी से इसमें अपना नाम एंड आ, जो भी आपकी डिटेल है उसको सर्च कर पाएँ। एंड अगर आपका इसमें सिलेक्शन हुआ है तो आपको ज़रूर जाना चाहिए, इतनी आ, बड़े लेवल पे वैकेंसी है। इन केस अगर आगे ONGC में परमानेंट जॉब आती है तो इसको ध्यान में रखते हुए आपको परमानेंट जॉब में वेटेज दिया जा सकता है, या क्या पता ऐसी वैकेंसी आए जिसमें यही कहा जाए कि जिनका नेचुरल गैस ऑयल पाइपलाइन है, जिसमें भी अगर अप्रेंटिसशिप है वन ईयर का, तो वही एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। तो ऐसा मौका आपको मिल सकता है, इसलिए चांस छोड़िएगा मत, जाके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जरूर कराइएगा। एंड वीडियो पसंद आए तो लाइक करके प्लीज़ शेयर जरूर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ। एंड चैनल पे नए हैं अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। यहाँ पे आपको ITI की पढ़ाई के साथ साथ सभी तरह की जॉब और अप्रेंटिसशिप की अपडेट रेगुलर बेसिस पे देखने को मिलती रहेंगी। Thank you very much.